आज हम बनाने वाले हैं बेसन के गट्टे। इन बेसन के गट्टों को आप बनाकर एक मंथ यानी एक महीने के लिए स्टोर कर सकते हैं। वो स्टोर कैसे कर सकते हैं ये जानने के लिए आप मेरा वीडियो शुरू से एंड तक ज़रूर देखिएगा ताकि आपको भी आसानी हो। इन बेसन के गट्टों को आप बना के रख सकते हैं, जिससे क्या होगा कि जब भी आपको बनाना हो या जल्दी हो या आपको गट्टे वाले चावल बनाना हो तो भी आसानी होगी। और तो चलिए इसकी रेसिपी हम शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए आ, मैं यहाँ पे दो कटोरी बेसन लूँगी। बेसन आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा ले सकते हैं, जितना आपको बना के स्टोर करना हो। स्वाद के अनुसार नमक, एक चौथाई हल्दी, एक चम्मच मैं यहाँ लाल मिर्ची पाउडर लूँगी और एक चम्मच जीरा, एक चम्मच के करीब मैं यहाँ पे अजवाइन ली है। अजवाइन को हाथों में क्रश, हाथों के बीच में क्रश करते हुए डालेंगे, जिससे अच्छा फ्लेवर आता है। और यहाँ एक ही चम्मच मैं ले रही हूँ साबुत धनिया। यहाँ हम धनिया पाउडर यूज़ नहीं करेंगे, साबुत धनिया यूज़ करेंगे। इससे क्या होगा ना, एक तो अच्छा फ्लेवर आता है और जो खुशबू होती है ना गट्टों की हलवाई वाली, वो आपको जब आप उबालेंगे ना तब आपको पता पड़ेगा। तो दोनों हाथों के बीच में क्रश करते हुए डालेंगे, जिससे कि दो टुकड़ी हो जाएगी। और एक चौथाई यहाँ हींग डालूँगी और एक बड़ा चम्मच डालना है मैंने यहाँ कस्तूरी मेथी। तो कस्तूरी मेथी को दोनों हाथों से क्रश करता हुआ डालेंगे, इससे भी बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। और अब मैं इन सभी को मिक्स कर लूँगी। मिक्स ज़रूर कीजिएगा पहले, क्योंकि क्या होता है ना कि मसाले की कोई गांठ वगैरह हो तो वो मिक्स हो जाएगी, तो हमारे मसाले में दाना नहीं आएगा। और यहाँ मैं तीन चम्मच के करीब ऑयल डाला है। आप घी भी यूज़ कर सकते हैं। हम ऑयल इसलिए डालते हैं, इससे मोरन होगा और जो हमारे गट्टे हैं ना वो सॉफ्ट बनेंगे। तो पहले बेसन को ऑयल में अच्छे से मिक्स करना है। तो मैं बता दूं आपको, मतलब हम जब लें ना तो हल्की सी लड्डू का शेप बनना चाहिए, मतलब पूरा लड्डू नहीं, ज़्यादा ऑयल भी नहीं होना चाहिए, नहीं तो आपके गट्टे टूट सकते हैं। तो बस हल्का सा होना चाहिए जिससे मोरन लग जाए। इसी तरीके से ऑयल डाल के मिक्स कर लिया है। अब इसमें मैं एकदम थोड़ा थोड़ा पानी करके, मतलब थोड़ा सा पानी लेके सारी तरफ मिक्स करेंगे और अच्छे से एक डो को तैयार करना है। तो एक साथ पानी ना डालें, अगर एक साथ डालेंगे तो शायद आपका जो डो है, बेसन का जो हम डो लगाएंगे वो एकदम पतला हो सकता है, गिल्ला हो सकता है। इसलिए थोड़ा थोड़ा पानी करके अच्छे से एक सॉफ्ट सा डो लगाना है। तो इसे लगाने के बाद हम इसे पाँच मिनट के लिए ढक के रख देंगे, जिससे क्या होगा ये सॉफ्ट भी हो जाएगा और उसमें एक अच्छा सा मतलब जो चिपचिपापन है ना वो भी थोड़ा कम हो जाता है। अगर आप उसी टाइम करना चाहते हैं तो इसे मसलते हुए करेंगे तो भी पाँच मिनट में तैयार हो जाएगा। उसके बाद मैं इसे एक थाली में, एक प्लेट में निकाल कर इसे अच्छे से मसलेंगे, जिससे ये आटा थोड़ा चिकना हो जाएगा। अब हम इसकी लोई, छोटी छोटी लोई तोड़ के इसे बेलना आकार में दोनों तरफ से ऐसे दबाते हुए बेलना आकार में हमें इसे गट्टे तैयार करने हैं। आप बेसन की बेलना आकार की जो हम बनाते हैं दोनों हाथों की सहायता से एकदम रोल करते हुए हमें रोल बनाना है इनका। और आप रोल अपने हिसाब से छोटा बड़ा मोटा जैसा भी बनाना चाहें बना सकते हैं। तो इसी तरीके से मैं छोटी छोटी लोई तोड़ के इनके एक रोल बना लूँगी।
और आप इसे पतला भी रख सकते हैं, मोटा भी रख सकते हैं, वो आपकी चॉइस है। इसी तरीके से मैं सारे गट्टे बना के तैयार कर लूँगी। आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आया है और आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और फिर बाद में ही मुझे कमेंट कीजिएगा। तो इसी तरीके से इसमें ये ज़रूरी नहीं कि सेम साइज़ हो, छोटा बड़ा सब सब तरह का होगा तो वो कोई दिक्कत नहीं है। अब मैंने गैस पे हाई फ्लेम पर चार गिलास के करीब पानी चढ़ा दिया है, उसको हमें अच्छा बॉईल करना है। जब हमारा पानी अच्छा गर्म हो जाएगा उसमें बाद में हमने जो गट्टे बनाए हैं वो डाल देंगे। इसी तरीके से सारी एक साथ हम डाल देंगे और बात ध्यान रखिए कि पानी गुनगुना नहीं, उबलता हुआ पानी होना चाहिए। उससे पहले गट्टे ना डालें। गट्टे के जो बेलन बनाए ना हमने, गोल रोल बनाया वो पहले ना डालें। जब पानी अच्छा उबल जाए उसी के बाद ऐड करें। तो इसे हम बीच में एक बार चला देंगे ताकि क्या होगा ना, नीचे तलवे पे हमारे बेसन की रोल चट, चटे ना। इसी तरीके से हमें हाई फ्लेम पे तीन से चार मिनट अच्छे हाई फ्लेम पे इसे बॉईल करना है। तो हमें जब तक बॉईल करना है कि इसके ऊपर जब तक बबल्स ना आ जाएँ, मतलब एक ये देख सकते हैं अब अच्छे से बबल्स आ चुके हैं, मतलब ये अच्छा सा उबल चुका है, पक चुका है अंदर तक। तो इसी तरीके से हमें इसे पानी अलग करना है और इसके जो गट्टे हमने बनाए हैं वो अलग कर लेंगे। अगर आप जस्ट मतलब सब्ज़ी बना ही रहे हैं उसी टाइम तो आप इसका पानी फेंके नहीं, सब्ज़ी में यूज़ ले सकते हैं। तो अब हम इसे काट लेंगे छोटे छोटे टुकड़ों में। आप चाहे तो मोटा छोटा जैसा आपको पसंद हो साइज आप काट सकते हैं। मैं सारे गट्टों को इसी तरीके से काट लूँगी। तो इसमें क्या हुआ ना, तेल के मोरन की वजह से हमारे गट्टे बहुत अच्छे सॉफ्ट हुए हैं। अब हम इसे थोड़ा सा हमें पाँच मिनट इसे ठंडा होने देना है ताकि हमारा जो पानी है वो सूख जाएगा। फिर हमें हाई फ्लेम पे कढ़ाई में ऑयल डालना है और गैस का तेल को गर्म करना है और गैस का फ्लेम एक बार हाई फ्लेम रखें और उसके जब हम गट्टे डालेंगे ना तब गैस का फ्लेम मीडियम कर दें। तो मैं सारे गट्टे इसी तरीके से डाल लूँगी और इसे हम हिलाते हुए चलाते हुए फ्राई करेंगे। हमें इन्हें जब तक फ्राई करना है कि जब तक हमारे जो गट्टे हैं वो गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। तो इसे अच्छे से हम फ्राई कर लेंगे। इसी तरीके से हम सारे गट्टे फ्राई करके तैयार कर लेंगे। तो बस यही रेसिपी है, इसे बनाना बहुत ही आसान है और इसे जब ठंडा हो जाए आप किसी भी डब्बे या कंटेनर में डाल के स्टोर कर सकते हैं। आप चाहें तो फ्रीज़ में भी रख सकते हैं और आप बाहर भी रख सकते हैं, ये ख़राब नहीं होते हैं। इन गट्टों को आप बनाकर एक महीने के लिए स्टोर कर सकते हैं। अगर आप जॉब करते हैं और सुबह जल्दी रहता है तो आप बना लें और जब भी बनाना हो सब्ज़ी तो उबाल कर इसे सब्ज़ी बना सकते हैं। तो ये रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और मेरे।
चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और अगला वीडियो।